आपने खेल अम्युआ कारिखम समंधित अनुदान मांगों के संदर्ब में मुझे बोलने का उसर दिया है मैं सबसे पहले तो हमारे सम्मानिय खेल मंतरी माने स्रीक्रण दिजू जी और देश के सम्मानिय प्रदान मंतरी माने नरिनर भाई मोदी का बहुत बहुता अबारवेक्ष करूँगा कि उन्होंने इसे एक मैतुपूर्ण विबातियो और विशेस जान दिया है खास्तोर से इस बार जो एक नई पहल उन्होंने की है NACB के माद्यम से National Sports Education Board बना करके और खेल को एक नई दिसा देने का विचार उन्होंने किया है मेरे से पूर वक्ताओं मैं लजीक सारे वक्ताओं ने यातर खेल के संदर में गोला है मैं फोड़ा सा युवा कारिक्रम के संदर मैं कुछ अपने एक दो बात कहना चाहूँगा इस मंत्राले में जो युवा कारिक्रम है उसमें लगवत 14 उपकरम है और उसका एक कारण है मैं हमारे देश के करांती कारी राम परशाद बिसमिल की एक गटना से पनी बात कहना चाहूँगा राम परशाद बिसमिल एक ऐसे करांती कारी थे जिनों आजारों नोज़वानों को प्रेज़ना दी 19 इसमबर 1927 को वो फांसी पर चड़े चार नोज़वान एक साथ राम परशाद बिसमिल अस्फाक उल्ला खां रोसन सिंग और राजन सिंग लाहिडी जेल में बंद रहते हैं उन्होंने पुस्तक लिखी अपनी आत्म का था और गेंदलाल दिक्षित जो उनके गुरू थे उन तक कुनों इस पुस्तक को पहुँचाया वो पुस्तक परकाशित हुई मेरा सोबागे रहा कि मैंने इस पुस्तक को पढ़ा और इस पुस्तक को पढ़ करके मेरे मन में एक भावाया कि मुझे उस देश के लिए काम करना चाहिए राम परशाद बिसमिल अंतिम उपसंगार के समय में जब फांसी चड़ना था एक दिन पहले उस पुस्तक में अपने एक बात लिखते हैं कि मैंने देश की आजादी के लिए एक करांती कारी रस्ता अपनाया उससे मैं संतुष्ट हूँ कि मैं उसके मादम से फांसी के फंदे पर चड़ूँगा और मुझे दो दिन बाद फांसी हो जाएगी मैं देश के नोज़वानों से एक प्रेना देना चाहता हूँ उन्हों लिखा कि मैं ये तो नहीं कोँँगा कि सब नोज़वान मेरी तरह फांसी के फंदे को चुमे और इस करान्ती कारी पत पर चलें लेगिन एक काम जरूर करें वो गाओं में जाएं और गाओं में जाकर के गाओं के गरीब मजधूर किसान उनकी संतानों को सिक्षित और संसकारित करें और एक बात जो उन्हों नहीं बहुत मैत्वपून थी कि शिक्षित रेक्टिका शोचन नी होता और संसकारिक रेक्टिका पतन नी होता मैं समलता हूँ कि हमारे देश के वरतमान प्रजान मंतरी नरिंदर भाई मोदी ने केवल देश के युवाउं को खेल के छेतर में बढ़ावा दे रहे हैं बलकि उनके एक पहल है और वो पहल ये है कि देश का युवास शिक्षित और संसकारी तो लेकिन मैं एक नवेजन करूँगा जो संसकार की कहीं बात आती है जब शिक्षा निती में प्रिवतन की बात आती है तो हमारे साथ्चों को बड़ी तकलीफ होती है भगवाकरन भगवाकरन की बात करके खड़े हो जाते हैं मैं आपसे एक बात करना चाहूँगा हमारे भारत के अंदर जितने भी मत्पन संपरदाए हैं धर्म हैं उनके संस्थापक और उनके मारण दश्टा लगवाग यूआ होए ने केवल मात्रे देश में अन्य छेतर में काम किया है बलके देश को गती सील किया है आप किसी छेतर में भी जाएंगे आप एज्यूकेशन के छेतर में जाएंगे आपको पूरी दुनिया के अंदर बारत का साइंटिस मिलेगा बारत का डॉक्टर मिलेगा अभी मेरे सामने मेरे से पूर एक वक्सा कह रहे थे कि हमारी टीम खेलने के लिए गई तो वहाँ पर भी हमारे खेलाडी मिले यानि वहाँ कोचिस जो थे वह हमारे कोचिस मिले आज भारत का यूवा विजश्म जाकर कोचिंग कर रहा है बारत का युवा विजय समझा करके गाइडिन्स कर रहा है विज्ञान साइंस टेकलोजी के छेतर में काम कर रहा है इसलिए युवाँ को संसकारिद करने के आउशिकता है और संसकारवान युवा होगा तो वो युवा कभी भी गलत रास्ते पर नहीं चलेगा तो हमारे जो लवगत 14 कारिकर मुपकरम दिये गए है वो नोज़वानों को सिक्सित करने के साथ आथ में संसकारिद करने की बात भी कही गई है खेल के छेतर में भाई राजेवर्जी ठीक कर रहे थे कि खेल केवल मात्रे एफिजिकल अक्सिरसाइज नहीं है हमारे एक बहुत बड़े संत्व हैं स्वामी शर्दानन मैं कॉंग्रेस के बाईयों से एक बात कहना चाहूंगा 1825 में कॉंग्रेस सिस्तापना हुई और 1925 के अंदर जब अमरी सर्में कॉंग्रेस का अजिवेशन हुआ उसमें कई भाई हिंदी के उपर बड़ी चर्चा हो रही थी स्वामी शर्दानन पहले व्यक्टी थे जिन्होंने 35 साल बाद कॉंग्रेस के अजिवेशन में हिंदी में बाशन दिया और वहां उन्होंने का कि मैं तुम्हें हिंदी बोलनी सिखाता हूँ वो 1926 में शहीद हो गए स्वामी शर्दानन गुर्कुल कांगरी अरजवार के अंदर उन्होंने विश्विच देले की सापना की वहां नोजवानों को क्रिकेट खिला रहे थे तो इसी सदन में सांसद रहें आचारी नरेंदर देव जी आचारे नरेंदर लेव जी ने उनको एक बात कही Jaap सन्यासी हैं आज अरे समाजी हैं और फिर आप ये विज़ेसी खेल क्यों खहला रहे हो तो उनका खेल को खेल सी विज़ेसी नहीं होता है खेल खेल होता है और उन्होंने एक बहुत महतुपन बात कही कि क्रिकेट में इसलिए खिलाता हूँ कि सामने खिलारी होता है और एक दूसरा खिलारी जब 120, 35, 35 की स्विर्ट पर गेंज हेटता है तो उसको उसमें दो काम एक ठास करने पड़ते हैं एक उसको डीसिजन लेना पड़ता है मुझे किदर खेलना है और दूसरे अंदर उसमें निर्बहता आती है अभै होता उसके अंदर भैभीत होने वाला रट्टी कभी डीसिजन ने ले सकता इसलिए एक स्कूल में नेसमों खेला कबड़ी खेलता हूँ तो कुष्टी के अंदर भी बिना दिमाग के आजमी खेल ही ने सकता किसमें कौन सा दाव लगाना है किसमें क्या पठकनी देती है बुद दिमान खेला रही खेल सकता है मोटे दिमाग का आजमी कभी कुष्टी ने खेल सकता मैं हसे निवेदन करना चाहता हूँ और आज इसलिए पुस्ती के छेटर में बड़े बड़े अठ्याचे पड़े लेकि नोज़वान जा रहे है तो मैं इसलिए कर रहा हूँ आपको कि आज युवा किसी छेटर में विजा रहा है युवा किसी छेटर में विजा रहा है वो छेल के मैधान के अंदर भी हमारे अंतराइच से इस सरके उबFr पिछले दिनों हमारे नोज़वानों ने जिस पर कार से रखासों से हमारी बेहनों ने कुछ्थ्ती के छेटर में अंतराइच इस सरके उब कर जा करके हमें और अधिक बढ़ावा देना चाहिए राजवर्णी कहरे से कि कई बार देशों के बीच में खटास हा जाती है तो हाँ खेल के मार्जम से हमारे आपस में नज़्दी काते हैं आपने एक प्रोग्राम दिया आप माने प्रधान मंतिजिने खेलो इंडिया मैं इसका दूसरा आर्ष लेता हूं खेलो इंडिया का prophets बच्चे खेलना नहीं है खेल युवा खेलना नहीं है आपने कहा खेलो इंडिया जब 80 सालका आदमी खेलेगा 60 सालका खेलेगा तो खेल के मैदान में जाएगा तो देश फस्त होगा और मजबुत होगा तो हमें जह कह हुस्पिल खोल लें कि आवशिक्ता नहीं है और किसी चीज डिल कि आशिक्ता नहीं है ज़िए जोरे मोदी जी ने इसलिए योग का मैं तो दिया क्योंकि योग मैं जवाद में योग करता है तो किंस्टेट करता है मैं इस शेतर में काम करता है रहा हूं लंबे समय तक और आदमी मेडिटेशन करेगा जितना आदमी के एकागरता होगी हर फिल्ड के अंदर जो आदमी एकागरनी होगा उगलती करेगा चाहिए उग राजितिक फिल्ड है आदा घंटा ये दिन नोजवान योगा करेगा मेडिटेशन करेगा वो कभी गर्थ पत्पर ने जाएगा क्योंकि अपना आतम चिंतन करेगा जब आदमी स्विम आतम चिंतन करता है तब वो आदमी देश का काम आगे बढ़ाता है तो मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगा बजट भी प्रयाप्त मात्रा में दिया है और ये बजट की स्थिती और आगे बढ़ती चली जाएगी मोधी जब भी सोचते हैं वो ये सोचते हैं कि हर खेतर के अंदर हम अपने नोज़वानों को आगे बढ़ाएं मैं अधिक समयने लेता हुआ क्योंकि हमारे गुरुजी एक बात कहते थे मेरे गुरुजी एक बात कहते थे कि बोलो कम सुनो